हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कराने वाली हूँ character sketch of Mrs Dorling, जो कि class 11 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी कैरेक्टर मैं आपको हेडिंग और इजी लैंग्वेज में करवाती हूँ, एक दो बार आप देखेंगे आपको ईजिली ये लर्न हो जाएगा। ओके, लेसन 1 के भी मैंने इंपॉर्टेंट कैरेक्टर करवा दिए हैं और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से आप देख लीजिएगा। ओके, Central Idea भी अपलोड है, उसका भी लिंक मैंने शेयर कर दिया, तो आप देख लीजिएगा। तो इसमें आप क्या लिखेंगे, Mrs Dorling was a long time friend of the narrator's mother. Mrs Dorling कौन थी? जो नैरेटर है चैप्टर की, जो कथावाचक है, उनकी माँ की ये लॉन्ग टाइम पुरानी मित्र थी। यहाँ पे आप मिसेस एस भी लिख सकते हैं। ये किसकी फ्रेंड थी? मिसेस एस की। ठीक है, इसके बाद आपको इनका भी कैरेक्टर मिल जाएगा और नैरेटर का। आपको इस चैप्टर में तीन ही कैरेक्टर करने हैं, द नैरेटर, मिसेस एस और dorling का। ओके, इसके बाद आपको ये भी मिल जाएंगे। Who lived at 46 Marconi Street in Holland? जो कहाँ रहती थी? हॉलैंड में 46 मार्कोनी स्ट्रीट में ये रहती थी। कौन? Mrs dorling. Okay, clear. तो अगर शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए हु वाज mrs dorling, वो कौन थी और कहाँ रहती थी, तो आप यही इसमें मेंशन कर दीजिएगा, इससे आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी रेडी हो रहे हैं। ओके, सेकंड हेडिंग है हर क्वालिटी, जिनके क्या क्या गुण थे। इसमें आप क्या लिखेंगे, she was very rude and selfish. ये बहुत ज़्यादा असभ्य थी, मतलब बहुत ज़्यादा बुरा व्यवहार करने वाली थी। सेल्फिश बहुत ज़्यादा स्वार्थी, मतलबी औरत थी। कौन? Mrs dorling. ओके, र्यूड बोलते हैं असभ्य को या अभद्र व्यवहार करने वाला, ठीक है। थी सेल्फिश बहुत ज़्यादा स्वार्थी और मतलबी वुमेन, मतलब औरत थी। Okay, she was very dishonest, बहुत ज़्यादा बेईमान भी थी, एंड ग्रीडी लेडी, बहुत ज़्यादा लालची थी। Because she refused to recognise the identity of the narrator, क्योंकि ये कथावाचक की जो पहचान थी उसको पहचानने से, रिकॉग्नाइज मतलब होता है पहचानना, से क्या कर देती है, रिफ्यूज्ड मतलब मना कर देती हैं। ठीक है, जब ये मिसेस एस की जो बेटी थी नैरेटर, ये इनके घर इनसे मिलने जाती हैं, तब ये इनको पहचानने से मना कर देती हैं। ऐसा इन्होंने क्यों बोला था, इसका रीज़न भी आपको आगे पता चल जाएगा। ओके, तो इनका बिहेवियर बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। नेक्स्ट हेडिंग है her behaviour towards the narrator, यानी कथावाचक के प्रति इनका बिहेवियर कैसा था, यानी मिसेस एस की जो बेटी थी उनके साथ इनका बिहेव कैसा था। अगर ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाए मिसेस डॉटर के साथ इन्होंने कैसा बिहेव किया था, तो बात यही है, नैरेटर बोल दो या मिसेस एस डॉटर बोल दो। ओके, तो कैसा बिहेव किया था देख लेते हैं। She behaved rudely and indifferently towards the narrator. तो इन्होंने कथावाचक यानी मिसेस एस की बेटी के साथ बहुत ही र्यूडली बिहेव किया था। र्यूडली एंड इनडिफरेंटली मतलब बहुत ही अलग तरीके से, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि उनके साथ ऐसा बिहेव करेंगी, तो इतना बुरा बिहेव इन्होंने उनके साथ किया था जब इनके घर गई थी ये। She refused to talk with her, इन्होंने और क्या किया था, नैरेटर यानी मिसेस एस की जो बेटी थी उनसे बात करने से भी मना कर दिया था। She did not allow her to enter house, और इन्होंने क्या किया था, अपने घर में इन्हें प्रवेश देने की भी अनुमति नहीं दी थी, बात भी नहीं की थी, ना ही अपने घर में इन्हें एंट्री दी थी। ओके, तो बहुत ज़्यादा बुरा बिहेव किया था नैरेटर के साथ। नेक्स्ट है reason for visit to Mrs S, मतलब Mrs dorling मिसेस एस के घर मिलने क्यों जाती थी, उसका रीज़न क्या था, या फिर नैरेटर के माँ के घर पर ही क्यों जाती थी, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा गया। Okay, she visited to Mrs S regularly, घर पर नियमित रूप से जाती थी। To carry away the precious things of her, जो मिसेस एस की बहुमूल्य वस्तुएं थीं उनको ले जाने के लिए ये उनके घर जाती थी। She said to her, Mrs Dorling ने मिसेस एस से क्या कहा था, that she wanted to save things, कि वो उनकी वस्तुओं को बचाना चाहती हैं। मिसेस एस की जो भी वस्तुएं थीं वो उनको सेव करना चाहती हैं। By keeping them with her, अपने साथ उन्हें रखकर, ठीक है, कीपिंग देम, उन वस्तुओं को रखकर, किसके साथ, विद हर, अपने साथ रखकर, मतलब अपने घर पर रखकर उनकी चीज़ों को बचाना चाहती थी। क्योंकि उस समय हॉलैंड पर जर्मनी ने आक्रमण किया हुआ था, तो उन्होंने बोला था कि मैं आपके घर की जो बहुमूल्य चीज़ें हैं वो अपने घर रख लेती हूँ, उसके बाद जब नॉर्मल चीज़ें होंगी तो आप मेरे घर से वापस ले जाना। बट ऐसा नहीं किया था उन्होंने, कोई भी चीज़ उनकी वापस नहीं की थी मिसेस एस की, ठीक है। तो यही रीज़न था जो मिसेस एस के घर पर ये रेगुलरली जाती थी। नेक्स्ट हेडिंग है कनिंग लेडी, चालाक महिला आप कैसे कहेंगे इनको। She was a very cunning lady, बहुत ज़्यादा ये चालाक थी, बिकॉज क्योंकि she took all the precious things of Mrs S, क्योंकि उन्होंने धीरे धीरे क्या किया था, मिसेस एस की जितनी भी बहुमूल्य वस्तुएं थी सब ले ली थी। And had no intention of returning them, intention बोलते हैं इरादे को, और इनका कोई भी इरादा नहीं था उन वस्तुओं को वापस करने का, क्योंकि बहुत ज़्यादा लालची थी। उनको तो विश्वास दिला दिया था कि मैं आपकी फ्रेंड हूँ, मैं आपकी वस्तुओं को सेफ रखूँगी घर पर, बट ऐसा नहीं था, अंदर से ये बहुत ज़्यादा लालची थी और इनका कोई भी इरादा नहीं था उन वस्तुओं को वापस करने का। लास्ट में आप कंक्लूजन में क्या लिख देंगे, एट लास्ट, अंत में Mrs Darling cheated the narrator's mother, यानी Mrs dorling ने जो कथावाचक की माँ है यानी मिसेस एस जो थी ये, ठीक है, इनको था बिकॉज क्योंकि she did not return precious things of her, क्योंकि इन्होंने जो मिसेस एस की बहुमूल्य वस्तुएं थीं उनको वापस नहीं किया था, ठीक है, ठीक है। तो ऐसे आप लिख दीजिएगा। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.